नमस्कार दोस्तों इन्वार अकैडमी पे आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है बच्चों जो हमारा एक्जाम है राजस्थान पोलुश्ट कंट्रोल बोर्ड के लिए इसके सलेबस में टॉपिक मेंचेंड है इन्वार्मेंटल जर्नल नॉलेज़ अगर हम बात करें इन्वार्मेंटल जीके की तो इन्वार्मेंटल जीके में एक टॉपिक है जो काफी महत्तों पौन है वो है इन्वार्मेंटल कलेंडर साल भर में विविन परकार के ऐसे सेलिबरेशन होते हैं जो हम environment के लिए जो है आयोजित करते हैं जिनका उदेश्य होता है किसी विसेश परकार के environmental component को ध्यान में रखते हुए उनको उनके protection को प्रोत्साहन देना या उसके लिए जो है लोगों के बीच में awareness फैलाना तो इसी परकार से हम देखें तो बहुत सारे events हैं और ये उम्मीद करते हैं कि एक question जो है ये हमेशा से इस टाइप के paper में आया है कि आपका like water day जो है वो किस date को celebrate किया जाता है तो इस परकार से जो है ये सभी जितने भी यहां पर महत्तोपोन celebrations हैं इनको आपने date के साथ में याद करना है सबसे पहले अगर हम शुरुआत करें तो हम world wetland day से कर सकते हैं जो second feb को celebrate किया जाता है इसके बाद में forest day 21 March को आपका water day जो है ये 22 March को metrological day 23 March को national maritime day जो है 5 April को earth day जो है 22 April को celebrate किया जाता है Earth day पे water day पे maximum time जो है हमें question देखने को मिलते हैं International Biodiversity day 22 माई को anti tobacco day 31 माई को world environment day 5 June को ये बहुत महत्तोपोन है environment day पे भी maximum time जो है question आ जाता है और आपका world ocean day 8 June को आपका world day to combat desertification and drought ये 17 June को celebrate किया जाता है population day 11 July को world conservation day जो है ये जोलाई 28 को celebrate किया जाता है और आपका ozone week जो है ये 16 से 30 September के बीच में होता है और 16 September को ozone day celebrate किया जाता है world car free day जो है 22 September को celebrate किया जाता है green consumer day 28 September को world farm animal day 2 October को world habitat day ये basically जो है second जो आपका मंदे जो होता है किसी भी October का October के मंत में जो है जो फर्स्ट मंडे है वो world habitat day के रूप में जो है मनाया जाता है तो हर साल आपने ये देखना होता है कि भी अब 2030 में अक्टूबर में पहला मंडे किस डेट को है ये बाइस में और हो सकता है तीस में और हो सकता है इस परकार से हम देखें तो दो तीन चार है ना इवन पांच के आसपास जो है में देखाई पढ़ता है कि आपका फर्स्ट मंडे आता है अभी तक जो हम एर की बात करें तो ये थोड़ा सा देख लेना होता है तो फर्स्ट मंडे ओप ऑक्टूबर को world habitat day celebrate किया जाता है wildlife week जो है यह basically आपका जैसे इस बार 2nd October से 8 October के बीच में celebrate किया जा रहा है आपका world food day 16 October को international day for natural disaster reduction day 13 October को national pollution control day 2 December को बोपाल gas tragedy day 3 December को international mountain day 14 December को और national energy conservation day 14 December को celebrate किया जाता है तो अगर आप इस calendar की बात करो तो उसमें सबसे महतोपून जो आपके celebration है विसे तो सभी हमें याद आ करने चाहिए बर्ट जादा तर हमने देखा है कि आपके water day पे earth day पे, environment day पे, ozone day पे इन पे जादातर question जो है आए है परन्तो अगर overall देखें तो कुछ महतोपून ये आपके data सभी को हमने अपनी notebook में note करके जो है अच्छे से याद कर लेना है उमीद करते हैं कि एक question जो है इसके around आपको देखने को ज़रूर मिलेगा ठीक है बचो, God bless you